नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। इंदौर के आवेश और रजत दक्षिण अफ्रीका दौरे के लिए भारतीय टीम में चुने गए। विदेश में सख्त दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। सांसदों को निजी दौरों पर विदेशी आतिथ्य स्वीकार लेने से पहले केंद्र की मंजूरी जरूरी। टेक्नोलॉजी कंपनियों की मनमानी पर रोक लगने की संभावना। गूगल कनाडा की मीडिया फर्मों को सालाना 612 करोड़ रुपए देगी। ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी भी कर चुके हैं ऐसे करार। चीनी इन्फ्लुएंजा विदेश यात्रा पर सख्ती, दो प्रतिशत का आरटीपीसीआर टेस्ट होगा। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों के दौरान निर्वाचन आयोग के निगरानी दलों ने 2000 करोड़ से अधिक की जब्ती की। दिल्ली यूनिवर्सिटी में एक साथ दो डिग्री करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। ओडिशा में नीट जेईई की मुफ्त ऑनलाइन कोचिंग। ज्ञानवापी एसआई को 10 दिन की मोहलत। सीमा विवाद पर वार्ता जारी रखने पर सहमत भारत और चीन। अफसरों से बेंस ने माफी मांगी, बोले फैसले व्यक्तिगत नहीं। झारखंड में पेपर लीक केस में 10 साल जेल, 10 करोड़ तक जुर्माना। प्रधानमंत्री मोदी ने रोजगार मेले में इक्यावन हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र बांटे। राष्ट्रपति मुर्मू एनडीए की पासिंग परेड में शामिल, महिला कैडेट बैच की प्रशंसा की। पन्नू मामले में कमेटी की जांच के बाद रुख तय करेंगे भारत ने कहा। 19 साल बाद टाटा की दमदार एंट्री, टाटा टेक पहले ही दिन ढाई गुना बढ़ गया पैसा। मेगा डिफेंस डील, सिंत्याणु तेजस और एक सौ छप्पन प्रचंड हेलीकॉप्टर खरीदेंगे। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।